नमस्कार सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel Piyush Mishra 13 पर। और आज हम बात करेंगे जो चौबीसवां विषय है Ved Vyas के Mahābhārata का। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए आपके फ्रेंड्स और relatives के साथ, ताकि हमारा चैनल ग्रो कर सके। तो शुरुआत करते हैं। पांडव, पांडव और उनके माता कुंती के साथ वो सुरंग से तो निकल गए, पर वो बहुत थके हुए थे और माता कुंती को बहुत कष्ट हो रहा था, इसलिए भीम ने कुंती को अपने कंधे पे बिठाया और नकुल और सहदेव को अपने कांख में लगा कर रखा और युधिष्ठिर और अर्जुन का हाथ पकड़ के वो जल्दी से चलने लगे। पर कुछ समय बाद वो गंगा कोल के गंगा के तट पे पहुँच गए और वहाँ पे एक नाविक नौका के साथ खड़ा हुआ था, उसके साथ वो गए और वो जो नाविक विदुर के द्वारा भेजा गया था ये कुछ समय बाद पता चल गया और उन्होंने जल्दी ही उनको गंगा पार करवा दिया। और विदुर के कहने के अनुसार अंधे अंधेरे रात में जो तारे देखकर उन्होंने जो दिशा है उनको पहचाना और वो दक्षिण दिशा में यात्रा करने लगे, यात्रा करने लगे। तो वन के अंदर रास्ता नहीं था और जैसे ही एक हस्ती जाता है उसके सामने जो हाथी जाता है, इस, उसके सामने जो भी होता है सब कुछ नष्ट करके चला जाता है, उसी प्रकार भीम चलने लगे और वन समाप्त ही नहीं हो रहा था। और कुंती ने कहा कि मैं पांच, पांच पुत्रों की जननी होकर आखिरकार मैं तृष्णा के कारण मरने को बैठी हूँ, मैं और बिल्कुल भी नहीं चल सकती, मुझे जैसे भी हो पानी ला कर दो। और भीम जाकर माता के लिए वो एक पास में एक पुष्करिणी था, वहाँ पर जाकर उन्होंने पानी लाया। पहले उन्होंने स्नान किया और फिर अपने माता और अपने चार भाइयों के लिए उन्होंने पानी लाया और उसके बाद वो जहाँ पे बैठे थे वहीं पर ही सो गए। और कुछ समय बाद अंधकार जब हुआ और उस समय और अंधकार में विभिन्न प्रकार के शब्द होने के कारण भीम को निद्रा नहीं आ रहा था और कुंती देवी तो सो गई थी। और जो भीम है वो भी मन ही मन सोचते थे कि दुर्योधन तुम, तुम बहुत ही भाग्यवान हो, तुम हस्तिना के राजा आ, मतलब जो हस्तिनापुर के राजा बनने चाहिए वो अभी यहाँ पर सो रहे हैं वनचारी के रूप में। और ऐसे ही सोचते सोचते भीम को बहुत क्रोध आया। तो उन्होंने कहा अगर युधिष्ठिर मुझे आज्ञा देते तो मैं अभी जाकर तुम्हें, तुम्हें, तुम्हारे मंत्री, तुम्हारे भाई, तुम्हारे जो कर्ण, शकुनी सबको मैं समाप्त कर दूँगा, पर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अभी विवश हूँ, मेरे ज्येष्ठ भ्राता युधिष्ठिर भी इसलिए मुझे अनुमति देंगे वो अलग बात है, वो तुम्हारे ऊपर थोड़ा भी क्रोध ही नहीं करते। और इसी प्रकार भीम चुपचाप बैठे। और पांडव जब बहुत ही निद्रा में सोए थे उसी समय, या नी, नींद में सोए हुए थे उसी समय हिडिंब नामक उनके वन के पास एक राक्षस था और उस जब उन्होंने देखा कि ये सब पांडव सोए हुए हैं तो उन्होंने उसके बहन हिडिम्बा को कहा कि मैं आज मनुष्य मांस आज मिल गया है खाने के लिए, हम खाएँगे तो तुम जाओ और उनको वध करके मेरे पास ले आओ और आज हम इनको ही खाकर हमारा मन शांत करेंगे। तो हिडिम्बा जब वहाँ पर गई उन्होंने देखा कि वहाँ पे एक जागृ, जागृत व्यक्ति जो कि महाबाहु और उसका छाती बहुत चौड़ा है और वो बहुत दीप्तिमान दिख रहा है जो कि भीम थे। और ऐसे पुरुष को देखकर हिडिम्बा ने सोचा कि ये मेरे ये मेरे स्वामी होने के योग्य है और मैं अपने भ्राता भाई का बात नहीं मैं नहीं सुनने वाली। भातृ स्नेह से ज़्यादा पति प्रेम ज़्यादा बड़ा है। और हिडिम्बा ने एक सुंदर नारी का रूप लिया सुंदर नारी का रूप लिया और वो भीम के पास जाकर उन्होंने कहा कि तुम कौन हो पुरुष श्रेष्ठ, तुम देवकुमार तुल्य, यहाँ पर जो पुरुष सोए हुए हैं वो सब कौन है? और आ, क्या यहाँ पे जो वन में राक्षस है उनके बारे में तुम्हें पता नहीं? इस वन में हिडिम नामक भी एक राक्षस है जो कि मेरा भाई है, उसे नर का मांस बहुत पसंद है और वह तुम्हारा मांस खाने के लिए मुझे आ, आपके पास आ, मेरे भाई ने भेजा है, पर मैं आपको देखकर पूरी तरह से मोहित हो चुकी हूँ, मुझे अपने पत्नी के रूप में स्वीकार कीजिए। तो भीम ने कहा कि मेरे भाई और मेरे माँ शांति से सोए हुए हैं, उनको उनको मैं उठाऊँगा नहीं, तुम जाकर अपने भाई को यहाँ पर भेज दो। और जब बहन का आने में विलंब हुआ तब हिडिंब जल्दी से आ गए वहाँ पर और इस राक्षस को देखकर उनके भाई को जो राक्षस जब आए तो उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे भाई को खाना चाहते हूँ। और भीम ने कहा, कहा कि देखो मैं तो कि मैं तुम्हें अवश्य समाप्त कर दूँगा। और फिर वो उनके ऊपर आक्रमण करने लगे और कुछ समय बाद उनका जो राक्षस है हिडिम, उनका मृत्यु हो गया। और फिर जो और उससे पहले जो युद्ध जो युद्ध होने से पहले भीम और हिडिम का जो हिडिम्बा है उन्होंने कुंती और जो और जो चार भाई है उनको भी थोड़ा दूर ले गए थे भीम और वो हिडिम्बा दोनों ने मिलकर। तो कुंती जब उठी तो हिडिम्बा जो राक्षस ने जो शब्द किया उससे डरकर कुंती उठ गई और हिडिम्बा को देखे उन्होंने कहा कि तुम कौन हो, किसकी स्त्री हो तुम, देवी या अप्सरा, तुम यहाँ पर क्यों खड़ी हुए हैं? तो हिडिम्बा ने अपना परिचय दिया और कहा कि मैं आपके पुत्र को अपने पति के रूप में स्वीकार करना चाहती हूँ। और फिर भीम भी उनको वध करने लगे और उनका मृत्यु हुआ कुछ समय बाद। तो युधिष्ठिर ने और उसके बाद उनका वध होने के बाद भीम ने कहा कि इसके बहन को भी मैं मार दूँगा क्योंकि ये वही राक्षस जाति का ही है। तो युधिष्ठिर ने कहा तुम कभी स्त्री हत्या नहीं कर सकते, ये नारी हमारा कभी कुछ गलत ही नहीं कर सकती। तो हिडिंबा ने कुंती को नमस्कार करते हुए कहा कि मैं आपके वीर पुत्र को पति के रूप में स्वीकार कर चुकी हूँ और अगर वो ये स्वीकार ना करे मुझे पत्नी का करना तो मैं जीवन भर कभी जी नहीं पाऊँगी, जीवन धारण करके। और प्लीज़ मेरे प्रति दया कीजिए। और मैं आपको कह देती हूँ कि दिन में मैं उनके साथ वन में विहार विहार करूँगी या घूमूँगी, भ्रमण करूँगी। और जब जब भी आप याद करेंगे तो मैं आपके पास उनको पहुँचा दूँगी। इसलिए युधिष्ठिर ने कहा कि तुम तुम्हें तुम्हारा सत्य पालन करना होगा। दिन भर तुम दिन भर तुम भीम के साथ घूमना और सूर्यास्त होने के बाद हमें, हमारे पास उनको हमारे पास पहुँचा देना। तो भीम ने कहा, राक्षसी सुनो, जितने दिन तक तुम्हारा पुत्र नहीं होगा, मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा। तो हिडिम्बा ने वही कहकर भीम के साथ वो चले गए। और कुछ समय बाद हिडिम्बा का एक बहुत ही बलशाली पुत्र जन्म हुआ, जिसका नाम था घटोत्कच। और भीम और पांडव जो है वो हिडिम्बा और घटोत्कच से विदाई लेकर वो चले गए उत्तर दिशा में। और वहाँ पे वो पांचाल और किचक देश के अरण्य में घूमने लगे। इस समय व्यासदेव ने उनको देखा और व्यास ने कहा कि तुम्हारे साथ जो भी हुआ है मुझे पता है, पर तुम इसमें दुखी ना हो। धृतराष्ट्र के पुत्र और तुम्हारे प्रति मेरा आ, समान भाव है, पर तुम अभी तुम्हारे प्रति और भी स्नेह बढ़ गया है। और आगे जो नगर देख रहे हो वहाँ पर जाकर छद्मवेश में रहो और मैं वहाँ पर अन्य तक अपेक्षा करो। तो यही था जो चौबीसवा विषय था। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे चैनल के हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए आपके फ्रेंड्स और relatives के साथ ताकि हमारा चैनल ग्रो कर सके। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए हमारे चैनल को प्लीज़। और आज के लिए बस इतना ही और नमस्कार।